सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल देवी प्रतिभाजी को और श्रवण करें भागवत कथा की महिमा का साथी बेल आइकन को दबाना ना भूले धर्म ये नहीं कहता है कि ब्राम्मड का बद करो ब्राम्मड का बद करना अधर्म है ब्राम्म हत्या से बड़ा पाप कुछ नहीं है इसलिए कभी भी ब्राम्मड का हत्या नहीं करना चाहिए यूदिष्ठिर ने कहा कि द्रवपदी सच बोल रही है अरजुन और भीम तयार है भीम बोले इसे तुम मारो या फिर मे मारो कृष्ण को पुछा प्रभू क्या करना चाहिए भगवान बोले मत्तं प्रमत्तम उन्मत्तं सुप्तं बालं स्त्रियं जडं प्रपन्नं बिरथं भेतं बाल हत्या बहुत बड़ा पाप है श्त्री को मारना पाप है ब्रह्मड को मारना पाप है और ये इससे बड़ा पापी और कोई नहीं इसने सोय हुए बालक का बद किया है जैसे बोला भगवान कृष्ण की ओर देखा प्रभु आपी बताओ सजा क्या होना चाहिए भगवान बोले देखो अर्जुन मैं धर्म का वक्ता हूँ भगवान कहते मैं जो बोलता हूँ धर्मोचित बात ही मैं बोलता हूँ मैं अपनी बात बोल दूँगा और बाकी निरने आपको लेना है भगवान कह रहे हैं अर्जुन ब्रह्म बंधुर नहां अंतब्या आतताई बधारहन मय इबो भयमाम नातम परीपाईया नुसासनम आज गिताचार्य भगवान स्रीकृष्ण कह रहे हैं अर्जुन ब्रह्म बंधुर नहां तब्या ब्रह्मड को मारना सबसे बड़ा पाप है इसलिए कभी भी जीबन में ब्रह्म हत्या मत करो लेकिन आतताई बधारहन पापी है तो वो ब्रह्मड ही क्यों ना हो दंड के अधिकारी है जो पाप करता है न उसको सजा तो होनी चाहिए प्यार से बोल दिजे ना